दोस्तों, अगर आप एक नया फ़ोन लेने के बारे में सोच रहे हैं तो आपको मई तक का वेट कर लेना चाहिए, क्योंकि मई के अंदर जो फ़ोन्स आने वाले हैं, बहुत सारे अमेजिंग डिवाइसेस या फिर स्मार्टफोन्स आपको मई के अंदर देखने के लिए मिलेंगे। एंड कुछ काफ़ी अफोर्डेबल वाले 5G device भी मिलेंगे स्नैपड्रैगन के लेटेस्ट 888 प्रोसेसर के साथ, जो कि दोस्तों इसको गेमिंग के लिए भी सबसे बेस्ट ऑप्शन बना देते हैं। दोस्तों, यहाँ पे आपको ऑलमोस्ट सारे बड़े ब्रांड्स के स्मार्टफोन्स देखने के लिए मिलने वाले हैं। OnePlus, Samsung, Redmi, Motorola, ऐसे बहुत सारे डिवाइसेस आपको यहाँ पे मई के अंदर देखने के लिए मिलने वाले हैं। तो गाइज आज के वीडियो के अंदर टॉप फाइव upcoming डिवाइसेस के बारे में बताने वाला हूँ, जो कि मई 2021 में लॉन्च होने वाले हैं। तो Guys video काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, तो पूरा वीडियो ज़रूर देखना। एंड दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो नीचे जो लाइक का बटन है उसको प्रेस ज़रूर से कर दीजिए। तो बिना टाइम वेस्ट किए हुए दोस्तों वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो गाइस काफ़ी समय के बाद हमको यहाँ पे मोटो की तरफ से मोटोरोला एज एस देखने के लिए मिलने वाला है हमको मई के अंदर। एंड दोस्तों एक्सपेक्टेड जो इसका प्राइस होने वाला है करीब बाईस से तेईस हज़ार रुपये के बीच का ये स्मार्टफोन होने वाला है। गाइस फ़ोन के प्रोसेसर की बात करते हैं तो स्नैपड्रैगन का 870 प्रोसेसर आपको मिलने वाला है, one of the best processor है। एंड एड्रेनो 650 ग्राफिक्स आपको यहाँ पे मिलेगा। प्लस दोस्तों इसको पेयर किया गया है सिक्स जी बी रैम के साथ and one twenty eight G B U F S three point one internal storage आपको यहाँ पे मिल जाने वाला है। इसके साथ दोस्तों आप इसके मेमोरी को एक्सपैंड कर सकते हैं पाँच सौ बारह जी बी तक माइक्रो एस डी कार्ड का यूज़ करके। बात करते हैं अगर इसके डिस्प्ले की तो 6.7 इंच का आपको I P S L C D panel मिलने वाला है, 409 पी पी आई वाला 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ। फ़ोन के अंदर आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप मिलेगा, sixty four plus sixteen plus two megapixel dual L E D flash मिलेगा। फ्रंट के अंदर भी आपको डुअल कैमरा मिलेंगे सिक्सटीन प्लस एट मेगापिक्सल के, पाँच हज़ार एम एच की बैटरी, टर्बो फास्ट चार्जिंग मिलेगा, 5G का सपोर्ट आपको मिलेगा and side mount fingerprint sensor आपको मिलने वाला है। तो ओवरऑल दोस्तों एक काफ़ी अच्छा डिवाइस मोटोरोला लॉन्च करने वाला है। इसके बाद दोस्तों Xiaomi लवर्स के लिए यहाँ पे Xiaomi की तरफ से Redmi K40 आपको देखने के लिए मिलने वाला है। K40 दोस्तों आएगा स्नैपड्रैगन 870 प्रोसेसर के साथ, जिसको पेयर किया गया है सिक्स जी बी रैम के साथ for blazing fast performance. And यहाँ पे आपको 6.67 इंच की सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलने वाली है 335 पी पी आई वाली 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ। स्क्रीन को प्रोटेक्ट किया गया दोस्तों गोरिल्ला ग्लास वी फाइव के साथ। यहाँ पे आपको पंच होल डिस्प्ले देखने के लिए मिलेगा। 48 plus eight plus five megapixel का आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप इसके रेयर पैनल पे मिलेगा एंड 20 मेगापिक्सल का आपको फ्रंट फेसिंग कैमरा मिलने वाला है। फ़ोन के अंदर आपको 4520 एम एच की बैटरी मिलेगी, फास्ट चार्जिंग का आपको सपोर्ट मिलेगा, लिथियम पॉलीमर की बैटरी है, सी टाइप पोर्ट मिल जाने वाला है एंड ये डिवाइस भी दोस्तों 5G को सपोर्ट करता है। एक्सपेक्टेड प्राइस की अगर बात करते हैं तो 22 से तेईस हज़ार रुपये इसका भी एक्सपेक्टेड प्राइस होने वाला है एंड मई के थर्ड वीक में होपफुली आपको ये देखने के लिए मिल जाएगा। दोस्तों इसके बाद जो एक काफ़ी अमेजिंग डिवाइस है ये अपना Xiaomi की तरफ से Redmi Note 10 5G launch हो सकता है, जो कि दोस्तों अभी तक का एक बहुत ज़्यादा अफोर्डेबल 5G smartphone होने वाला है। एंड दोस्तों ये जो स्मार्टफोन होगा इसको पार किया जाएगा मीडियाटेक के प्रोसेसर के साथ। तो इस वाले फ़ोन के अगर फीचर्स की बात करते हैं तो यहाँ पे आपको मीडियाटेक डायमेंसिटी देखने के लिए मिलने वाला है, प्लस फोर जी बी रैम मिलेगा, 6.5 इंच का डिस्प्ले मिलने वाला है, I P S L C D four zero five P P I वाला, 90 हर्ट्ज़ रिफ्रेश रेट के साथ। फ़ोन के अंदर आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप मिलेंगे, forty eight plus two plus two mega pixel and यहाँ पे eight mega pixel front facing camera मिलने वाला है। पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिलेगी, फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलेगा एंड गाइज यहाँ पे आपको गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन मिलेगा। और दोस्तों ये जो फ़ोन है ये 5G को सपोर्ट करेगा। और अगर प्राइस की बात करते हैं तो सिर्फ दोस्तों पंद्रह हज़ार इसका प्राइस होने वाला है। तो बहुत ही अमेजिंग दोस्तों स्मार्टफोन होने वाला है, काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस के साथ और 5G को ये सपोर्ट करेगा। तो डेफिनेटली दोस्तों Redmi Note 10 एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन हो सकता है आपके लिए। दोस्तों हमारे लिस्ट का जो फोर्थ डिवाइस है ये है Samsung का डिवाइस। Samsung की तरफ से गैलेक्सी M62 भी लॉन्च किया जाएगा मई के अंदर, जो कि दोस्तों आएगा Exynos 9 ऑक्टा प्रोसेसर के साथ, eight G B RAM plus one twenty eight G B internal memory के साथ। साथ में दोस्तों आप मेमोरी को वन टी बी तक एक्सपैंड कर सकते हैं माइक्रो एस डी कार्ड का यूज़ करके। स्टोरेज बहुत अच्छा दिया गया है। प्लस यहाँ पे आपको 6.7 इंच का सुपर एमोलेड प्लस डिस्प्ले मिलेगा। Samsung दोस्तों डिस्प्ले को एक लेवल और ऊपर लेकर के जा रहा है। एंड यहाँ पे आपको sixty four plus twelve plus five plus five mega pixel का क्वाड कैमरा सेटअप इसके रेयर पैनल पे मिलेगा एंड 32 मेगापिक्सल का आपको फ्रंट फेसिंग कैमरा मिलने वाला है। सात हज़ार एम एच की मैसिव बैटरी मिलेगी जो कि बहुत लंबे टाइम तक चलने वाली है, प्लस 25 वॉट का फास्ट चार्जिंग मिलेगा। बट गाइस फ़ोन के साथ एक ही दिक्कत है कि ये सिर्फ 4G को सपोर्ट करता है, 5G का सपोर्ट आपको यहाँ पे नहीं मिलने वाला है। बट दोस्तों स्टोरेज या फिर बैटरी के लिए आप इसके लिए डेफिनेटली जा सकते हैं। प्राइस अराउंड 24,000 होने वाला है एंड मई के फर्स्ट वीक में होपफुली ये भी Samsung लॉन्च कर देगा। दोस्तों हमारे लिस्ट का फिफ्थ एंड लास्ट डिवाइस है, यहाँ पे आपको Xiaomi की तरफ से Redmi K40 Pro देखने के लिए मिलेगा। K40 का एक हायर वेरिएंट होने वाला है और इसके अंदर दोस्तों आपको स्नैपड्रैगन का लेटेस्ट प्रोसेसर स्नैपड्रैगन 888 देखने के लिए मिलने वाला है। इसको पेयर किया जा रहा है सिक्स जी बी रैम के साथ, प्लस आपको वन ट्वेंटी एट जी बी का एक्सपेंडेबल मेमोरी मिलने वाला है। कुछ मेमोरी वेरिएंट्स आपको देखने के लिए मिलेंगे एंड यहाँ पे दोस्तों आपको एक्सपेंडेबल मेमोरी का ऑप्शन नहीं दिया जा रहा है। इसके साथ दोस्तों यहाँ पे आपको 6.67 इंच का सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलेगा 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ 395 पीपीआई वाला, जिसको प्रोटेक्ट किया जाएगा गोरिल्ला ग्लास V5 के साथ। फ़ोन के अंदर आपको यहाँ पे ट्रिपल कैमरा सेटअप मिलेगा 64 plus eight plus five mega pixel का, 20 मेगापिक्सल का आपको फ्रंट फेसिंग कैमरा मिलेगा, 4520 एम एच की बड़ी बैटरी मिलेगी, फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलेगा एंड दोस्तों ये डिवाइस भी 5G को सपोर्ट करने वाला है। तो दोस्तों एक काफ़ी अच्छा डिवाइस ये भी हो जाता है Xiaomi की तरफ से और इसका जो प्राइस होने वाला है वो है 31,000 के आसपास। मई के दोस्तों थर्ड वीक में इस डिवाइस को भी एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि Xiaomi लॉन्च कर देगा। देखते हैं दोस्तों एक्चुअल में इसका प्राइस कितना होता है। तो दोस्तों ये थे हमारे टॉप फाइव डिवाइसेस जो कि मई के अंदर लॉन्च होने वाले हैं। सारे best वाले डिवाइस मैं पिक करके आपके लिए लेके आता हूँ। तो होपफुली आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें एंड ऐसे ही लेटेस्ट वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिए।